आज मैं इस ड्रोइंग का सेकेंड पार्ट लेकर आई हूँ आज हम करने वाले हैं पारवती जी का कलरिंग पार्ट शेव जी का कलरिंग पार जिससे नहीं देखा है लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देदूँगी जरूर से देखना एगाइस मैं हूँ नुपर वल्कम तो मैं चानल नुपर क्रेशन जहां मैं आती हूँ आट और क्राफ्श से लेटेट वीडियो हैं वेंस्टे और साटर्डे तो और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी जल्दी कर लो और बेल बटन जरूर प्रस कर देना ताकि मेरी हैं नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुच जाए तो सबसे पहले मैंने पारवती जी के जो फेशल फीचर से जैसे आइस नोस और लेफ्स इसको हाइलाइट कर लिया है ताकि मैं जब और पेस्टे कलर से कलर करूँ तो यह फीचर हमारे लिए विजबल रहे फोटो को अबजर्ब करते वे यहां मैं तीन कलर यूज करने वाली हूँ ग्रे कलर स्किन कलर और सी ग्रीन कलर फोटो को अबजर्ब करते वे हम कलरिंग स्टार्ट करेंगे जहां बहुत बारिक काम की ज़रते हैं वहां मैं पैंसर कलर का यूज कर रही हूँ झाल झाल फोटो को देखोगे ना तो इनकी जुल्वी में थोड़ा सा मेटेलिक लुक आ रहा है तो इसलिए मैं यलो स्कीन तोन यूज़ कर रही हूँ साथ में ब्राउन कलर एंड वाइट कलर यूज़ कर रही हूँ हाइलाइट के लिए और डिजाइनिंग के लिए हेर के लिए सिंपली ग्रे कलर से मैंने स्टोक्स लगाएं उसके बाद वाइक कलर से हाइलाइट किया है जहाँ पे डार्क हेर कलर दिख रहे हैं वहाँ पे ब्लाक कलर यूज़ किया है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो किया है कर दो कर दो किया है कर दो कर दो कर दो कर दो किया है झाल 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 बैग्राउंड के लिए मैंने ओली ग्रीन कलर यूज किया है साथ में ही ब्लाक कलर से कॉर्णर पर कलर करके अच्छे से ब्लेंड कर दिया है फिर लाइट ग्रीन और यलो कलर का यूज करके हम रेंडम स्टाइल में लीफ स्ट्रॉ कर लेंगे और आपका बैग्राउंड त्यार हो जाएगा तो आज का वीडियो पसंद आयो हो आटवर्क पसंद आयो हो तो लाइक और शेयर करना नहीं भूलना मिलते हैं नेक्स वीडियो में यानि की वेंस्टे को एक नियू आइडिया के साथ तब तके लिए बाइस चीके